प्रेसिडेंट नरेंद्र वाधवा साहब भी हैं। वाधवा जी, आप कमोडिटी ब्रोकर्स की नुमाइंदगी करते हैं, आप लोगों भी इस तरह के अवेयरनेस कैंप चलाते हैं और उम्मीद करता हूं कि अगली बार इस कैंप आपके जरिए हो, CPI के जरिए हो, ताकि इसका दायरा और भी बड़ा हो। मेरा आपसे सवाल होगा, FMC के बाद जब से SEBI के अंदर में आया, SEBI के रेगुलेटरी के अंदर में आया है, उसके बाद से काफ़ी चेंजेस भी हुए, कई नए प्रोडक्ट्स भी आए, इंडेक्स आया, ऑप्शंस आए, इसके अलावा एफपीआईज की भी अब कैश सेटल्ड में एंट्री हो चुकी है, नए नए कई तरह के इनोवेटिव प्रोडक्ट्स भी आ रहे हैं, एक्सचेंज का दायरा भी बढ़ रहा है और नए एक्सचेंज भी Commodity Market में एंट्री कर रहे हैं। लेकिन अभी भी जिस तरह के पेनिट्रेशन लेवल की उम्मीद लोग कर रहे हैं वो काफ़ी कम है। क्या दिक्कत हो रही है CPI के तौर पर, आप क्या देखते हैं, क्या वजह है कि Commodity Market हमारा इतना पीछे है?
नमस्कार विश्वमोहन जी, निकुंज जी।
नमस्कार।
पहले तो मेरी तरफ से मुबारक कि ये अवेयरनेस कैंपेन जो आप महाकुंभ कर रहे हैं ये डेफिनेटली इसको आगे ले जाएगा। जो अवेयरनेस है जिसकी बात कर रहे थे अभी रास्ते जी भी कर रहे थे। मैं अगेन कहना चाहूंगा, जैसे 2002, 3 और 4 से हम ऑर्गेनाइज्ड Commodity Market की बात कर रहे हैं, तो हमारे SEBI के अंदर WTM Mohanty जी थे और सुंदरेशन जी थे, वो हमेशा कहते थे कि कोई भी मार्केट, कोई भी सेगमेंट बढ़ाने के लिए हमारे को 3 पीस की जरूरत है, वो है पॉलिसी, प्रोडक्ट एंड पार्टिसिपेंट। तो आपने जैसे कहा FMC से हम SEBI में आए, तो ये पॉलिसी डिसीजन एक बहुत बड़ा था, हमारे को बहुत अच्छा रेगुलेटर मिला जिससे कि हम मार्केट को बढ़ा सकते हैं। उन्होंने कई प्रोडक्ट्स, नए प्रोडक्ट, नए कॉन्ट्रैक्ट इसमें इंट्रोड्यूस करे, बट अनफॉर्चुनेटली एग्री के अंदर जैसे रास्ते जी ने कहा, हमने पीछे सालों में देखा कई विड्रॉ हुए हैं वेरियस कंपल्शन से, और हमारे पास सारे पार्टिसिपेंट्स हैं इस मार्केट को आगे ले जाने के लिए। हमारे पास जो फाइनेंशियल पार्टिसिपेंट हैं वो तो हैं ही हैं, जिनकी हमारे को हम बार बार मांगते थे कि जैसे म्यूचुअल फंड्स आए के अंदर, एफपीआईज आए, तो उसको भी अलाउ करा गया है। और मेरे को पार्टिसिपेंट सारे सीडैक कमेटी के मेंबर्स हैं, तो हमने देखा है कि जो जो हम मांग रहे हैं रेगुलेटर से इस मार्केट को बढ़ाने के लिए, they are open, वो हमारे को हमेशा वो प्रोडक्ट देने को तैयार हैं। और सारे रेगुलेटर प्रोएक्टिव है इसको मार्केट को बढ़ाने के लिए। जैसे आपने कहा कि ये मार्केट, Commodity Market जो है बहुत बड़ी है, पूरे वर्ल्ड के अंदर सीएमई, एलएमई देखें तो Equity Market से 4-5 टाइम्स और 10 टाइम्स होती हैं ये मार्केट। और इंडिया के अंदर इसका स्कोप इतना बड़ा है, हम सबसे बड़े इंपोर्टर हैं या एक्सपोर्टर हैं या कंज्यूमर हैं। गोल्ड को देख लीजिए, हम 800-900 टन यहाँ पर इंपोर्ट करते हैं और कंजम्पशन बहुत ज्यादा है यहाँ पर। बट ये प्राइस का जो डिस्कवरी है वो यहाँ ना होकर ये बाहर हो रही है, तो ये इस चीज को हमारे को देखने की जरूरत है। जैसे आपने कहा 20 साल हो गए इस मार्केट को आए हुए और अभी भी हम वहां नहीं पहुंच पाए जहां पर हमारे को होना चाहिए, या चाइना जैसे दो, दो हज़ार तीन चार में था और जहां पर वो आज की डेट में है, हम वहां नहीं पहुंच पाए। उसके कई रीजन है। आज के आपके प्रोग्राम में पूरे दिन हम इसको डिस्कवर, डेलिबरेट करेंगे। बट मेरे को लगता है कई चीजें जैसे as a CPI I have been there for five six years और मैं देखता हूँ कि पॉलिसी मेकर को हमारे को कहीं बताना है, जैसे निकुंज जी ने भी कहा, जहाँ कमोडिटी डेरिवेटिव की बात होती है तो कहीं स्पेकुलेशन की बात आनी शुरू हो जाती है। माइंडसेट ऐसा बना हुआ है पॉलिसी मेकर का भी, रेगुलेटर का भी, कि भाई कहीं प्राइस की वॉलेटिलिटी आई तो वो स्पेकुलेशन हो रही है। ऐसा नहीं होता। ये एक्सचेंजेस जो बने हैं वो बने इसी के लिए हैं कि जब वॉलेटिलिटी आए तो इसमें हम कहीं हेज कर पाए। मैंने देखा है क्योंकि मंडी लेवल पे या ग्राउंड लेवल पे वैल्यू चेन पार्टिसिपेंट से हम लगातार मिलते रहते हैं, तो बहुत सारे तो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस हैं उनको अवेयरनेस ही नहीं है कि हमारे को हेज कैसे करना है इन मार्केट के थ्रू और या इनको यूज कैसे करना है। तो हमारा ये सबका दायित्व है। आपका बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, सीपीआई, एमआई सबको इकट्ठे मिलके मिलके अवेयरनेस फैलानी चाहिए कि ये बहुत बड़ा इंस्ट्रूमेंट है। एक और डाटा मैं बोलना चाहूंगा, विश्वमोहन जी बार बार बोलते हैं कि हम फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी और टेन ट्रिलियन इकोनॉमी, तो मैकेंजी की एक स्टडी है वो कहती है कि फोर्टी परसेंट जो है वो इस Commodity Market से आएगा। तो हमारे को इंश्योर करना है कि हमारा इकोसिस्टम कमोडिटी का इतना रोबस्ट हो आने वाले टाइम में, जो कि हमारे को अगर जहां पहुंचना है हम उसको पोटेंट बना पाए, इंपॉर्टेंट बना पाए और अवेयरनेस बढ़ा पाए। तो मेरे को लगता है स्कोप बहुत है, बहुत ज्यादा स्कोप है और पॉलिसी मेकर को कंटिन्यूअसली हमारे को मिलना चाहिए, बताना चाहिए कि ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है, प्लेटफॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर जो सडन विड्रॉल्स होती हैं जैसे एग्री मार्केट्स के अंदर, ये नहीं होनी चाहिए। एक और बात मैं बोलना चाहूंगा विश्वमोहन जी कि पूरे वर्ल्ड के अंदर स्पॉट मार्केट्स थी और उसके अराउंड डेरिवेटिव मार्केट बने, तो हमारे यहाँ पर क्या हुआ कि हम डेरिवेटिव मार्केट बना पाए और अभी तक स्पॉट मार्केट को लिंक करना चाह रहे हैं। तो हमारे को इस मार्केट को, स्पॉट मार्केट को भी लिंक करना है, उसको देखना है कैसे उसको लिंक कर पाए, चाहे वो एक्सचेंजेस करें या इनाम टाइप का, इनाम जैसा कोई इंस्टीट्यूशन बने जो कि हमारे को इलेक्ट्रॉनिक मार्केट बना पाए। तो ये मार्केट्स बहुत बढ़ेंगी, ये मेरे को पूरा लगता है कि हम अगर ठीक डायरेक्शन पे चलें तो हम जहां पर पोटेंशियल है वहां तक पहुंच पाएंगे।
देखिए विश्वा, मेरा यह मानना है।